सूर्य के आतमकारक होने का क्या मतलब है? जैसे की मेरे पास सूर्य आतमकारक है और शनीदारकारक है, इसलिए मैं अपने भावी जीवन साथी और अपने बारे में जानना चाहता हूँ वैदिक जयोतिश में, आतमकारक, आतमा ग्रह, आपकी आतमा की यात्रा, उदेश्य और उन पार्थों का प्रतिनिधित्व करता है जिन्हें आप सीखने के लिए यहाँ हैं। सूर्य का आत्मकारक होना ये दर्शाता है कि आत्मविश्वास, नेतरित्व और व्यक्तित्व आपके आध्यात्मिक विकास के लिए केंद्रिय है। हालां कि, इस मार्ग में अहनकार, आत्म मूल्य और विनम्रता के साथ अधिकार को संतुलित करने से संबंदित चुनौतियां शामिल हो सकती हैं अब, शनी के दारकारक, जीवनसाथी संके तक होने के कारण, आपके भावी जीवनसाथी में शनी के गुन होने की संभावना है. वे अनुशासित, परिपक्व, मेहनती और जिम्मेदार हो सकते हैं, हालां कि वे धैर्य, प्रतिबधता और रिष्टों में चुनोतियों पर काबू पाने के बारे में भी सबग दे सकते हैं. आपकी साजेदारी शुरू में प्रतिबंधात्मक लग सकती है लेकिन आपसी प्रयास से एक मजबूत और स्थिर बंधन में विक्सित हो सकती है. सूर्य और शनी की गतिशीलता ये सुझाव देती है कि जब आप एक व्यक्ति के रूप में चमकने का लक्ष्य रखते हैं, तो आपका जीवन साथी आपको विनम्रता, सनरचना और साजा जिम्मेदारी का मूल्य सिखा सकता है. आपके सामन जिस्य पूर्ण रिष्टे की कुझी आपकी मुखर उर्जा को उनके जमीनी रिष्टि को उनके साथ संतुलित करने में नहित है. क्या आप इस सयोजन से संबंधित हैं? मुझे टिपपणियों में बताएं. क्रिपया अधिक जियोतिश अंतर दृष्टी के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें.